नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Board Exam 2021 को लेकर मैं आपको पल पल की अपडेट देता आ रहा हूं। साथियों, मैंने कल वीडियो के अंदर आपको बताया था, तो आपने कमेंट करके पूछा था कि अगले वर्ष का पेपर का पैटर्न क्या होगा, क्या उसमें बदलाव होगा। तो मैं कहूँगा जी हाँ, उसके अंदर बड़ा बदलाव किया गया है। आपको अगले वर्ष के प्रश्न पत्र के अंदर बहुत ही बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं कि 2021 बोर्ड परीक्षा के पेपर के अंदर किस प्रकार के प्रश्न आएंगे, क्या क्या चेंजेज होंगे, क्योंकि सिलेबस बदला है, उसके बाद में पैटर्न भी बदल गया है। परीक्षा के पैटर्न पर बात करने से पहले मैं आप सभी को अवगत करा देता हूं कि अभी तक मैंने आपको बता दिया है कि परीक्षाएं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से होगी। फिर मैंने आपको बताया था कि आपको 75% जो अटेंडेंस होती है वो अब भी नियम लागू है, कोरोना के बीच भी यही नियम लागू होगा, तो आपको ऑनलाइन क्लास मिस नहीं करनी है, ध्यान रखना है, कहीं आगे चलकर दिक्कत ना हो जाए। फिर मैंने आपको ये भी बता दिया है कि 2021 बोर्ड परीक्षा के अंदर सभी बोर्डों का सिलेबस 30 से 50 प्रतिशत कम किया जाएगा। अगर स्थिति और नहीं सुधरी तो और भी ज़्यादा सिलेबस कम हो सकता है, वो आगे डिपेंड करेगा। अब बात करते हैं जिसके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। साथियों, 2021 बोर्ड परीक्षा के अंदर बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। साथियों, पहली तो ये बड़ी खबर है कि आपको अगले वर्ष जो एग्ज़ाम होगा उसके अंदर एमसीक्यू प्रश्न और डिस्क्रिप्टिव प्रश्न दोनों के अंदर बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। दोनों में 50-50 प्रतिशत प्रश्न आएंगे, यानी कि आपके जो ऑप्शन वाले प्रश्न होते हैं वो 50 प्रतिशत अंक आएंगे और जो लिखित में बड़े उत्तर देने वाले प्रश्न हैं उसका रेटियो भी 50 प्रतिशत ही रहेगा। और किस प्रकार आएंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं जो कि एक नंबर के होंगे वो 19 आएंगे, दो नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पाँच आएंगे। इस प्रकार टोटल 35 अंक के प्रश्न आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के। अगर बात करें डिस्क्रिप्टिव टाइप के प्रश्न कितने आएंगे तो वो भी 35 अंक के आएंगे, यानी कि 50-50 प्रतिशत दोनों का वेटेज रहेगा, जो कि पहली बार हो रहा है ताकि आपका समय बच सके और आपका नॉलेज का भी टेस्ट हो सके। इसी को ध्यान में रखते हुए कोरोना के चलते ये फैसला लिया है कि आपके ज़्यादा ए बे सेदे वाले प्रश्न ज़्यादा पूछे। इसमें आपको पढ़ना भी अच्छी तरीके से पड़ेगा और आपके लिए फ़ायदा भी होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको जितने लिखेंगे उतने ही अंक मिलने वाले हैं। साथियों, आपको short answer type question, long answer type question सभी का यहाँ पर रेशियो दे रखा है। आप आराम से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप आराम से उसे देख देख कर पढ़ाई कर सकें। तो कुल मिलाकर आपके 26 क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के और 11 क्वेश्चन आएंगे डिस्क्रिप्टिव टाइप के लॉन्ग आंसर वाले। साथियों, आपके हिंदी, इंग्लिश, साइंस, मैथमेटिक्स सभी का सिलेबस चेंज हो चुका है, साथ में सभी का पैटर्न भी चेंज हो चुका है। सबके अंदर अलग अलग प्रकार के प्रश्न आएंगे। दसवीं बोर्ड में अलग प्रकार के प्रश्न आएंगे, ट्वेल्थ बोर्ड का अभी ये मैंने दिखाया है, अगर आप चाहेंगे तो टेंथ बोर्ड के लिए भी मैं आपको बता दूंगा।